हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग सब एकदम बेहतरीन होंगे और एकदम मज़े कर रहे होंगे। तो आज मैं थोड़ा सा आपको क्लीन क्लीन सा दिखाई दे रहा हूँ। <laughs> सो, खैर, आप लोगों ने इंग्लिश दिया, केमिस्ट्री दिया और फिज़िक्स दे दिया है ना। जो कॉमर्स वाले हैं उन्होंने तो शायद अभी इंग्लिश ही दिया है, सीधा मैथ्स के एग्ज़ाम में उन्हें पंद्रह दिन का गैप मिला। और मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि कॉमर्स वालों ने पंद्रह दिन में कुछ पढ़ाई करी नहीं है, है ना। <laughs> तो वो भी यही सोच रहे थे कि पी सी एम वालों के साथ ही पढ़ेंगे। खैर एनीवेज, आपके एग्ज़ाम्स जैसे भी गए हों, आपने अच्छे ही दिए होंगे, अच्छी मेहनत से आपने बढ़िया गए होंगे आपके एग्ज़ाम्स। बट अगर कोई भी कमी रह गई होगी तो मैथ्स में जो है हम लोग पूरी करेंगे, ठीक है। तो साढ़े चार दिन का गैप है और अगर आप मेरे से पूछो कि क्या ये साढ़े चार दिन बहुत हैं, मैं कहूँगा कि दो तरीके से, अगर आप पहले दिन से पहले घंटे से प्लान्ड हो तो साढ़े चार दिन बहुत हैं। लेकिन अगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अभी फिजिक्स का पेपर दे के आए तो अभी थकान दूर करेंगे, सोएंगे, फिर पढ़ेंगे आराम से, जैसे कि आपने प्रीवियस एग्जाम्स में करा भी है, गैप डेज को अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया है, तो फिर आपको ये साढ़े चार दिन बहुत कम पड़ने वाले हैं। क्योंकि अगर आपने एक आधा दिन भी वेस्ट कर दिया तो फिर बचे हुए दिन में कवर करना मुश्किल हो जाएगा। तो साढ़े चार दिन यानी कि चार मार्च से लेके और आठ मार्च तक की हम बात करें, नौ मार्च को तो हमारा पेपर ही है, बट चार मार्च से लेके नौ मार्च तक का पूरा प्रॉपर प्लान मैं जो है आपके साथ ये डिस्कस करूंगा for the twelfth boards maths. एक मास्टर प्लान है। मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं, थोड़ा सा समय लूंगा आपका पांच दस मिनट का, बट जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं कि मैं आपको कोई भी काम शॉर्टकट में नहीं कराने वाला। जनरली क्या होता है कि यूट्यूब पे लोग दस बीस परसेंट कवर कर देते हैं, तीस परसेंट कवर कर देते हैं और रिमेनिंग सेवेंटी परसेंट का कोई हिसाब नहीं है, राइट। वो दस बीस तीस परसेंट पढ़ा देंगे और सत्तर परसेंट का कोई हिसाब नहीं है। ऐसा मैं बिल्कुल भी करने करने वाला नहीं हूं, ठीक है ना। मैं आपको सौ के सौ परसेंट का हिसाब देता हूं। देखिए बच्चों, हम लोग करने क्या वाले हैं बेसिकली, अगर आप देखो तो let's say ये एंटायर है ना, ये आप तमाम मान के चलो कि ये सारे सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो आपको करने हैं, ठीक है। इसके अंदर आपका एन सी ई आर टी भी आ गया, राइट, प्लस पी वाई क्यूज भी आ गए, ठीक है। मेनली तो एन सी ई आर टी और पी वाई क्यूज ही हैं जो इस टाइम पे करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, प्लस सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स भी मान लो आप, ठीक है, ठीक है। लगभग मान के चलो ये सब कुछ आपको कवर करना है। ये बात तो आप मानते हो कि अगर आप देखो तो एनसीईआरटी ढूंढने जाओ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ढूंढने जाओ या सैंपल क्वेश्चन पेपर ढूंढने जाओ, तो बेसिकली पचास परसेंट तो सिमिलर क्वेश्चंस ही होते हैं। सिमिलर क्वेश्चंस मतलब कि अगर हमें इसके जैसा आता है तो हम ये वाला कर देंगे, तो यानी कि मैं सिमिलर क्वेश्चंस नहीं कराने वाला हूं। तो ऐसे आपका पचास परसेंट वर्कलोड कम हो जाएगा। अच्छा, जब आप शुरू में आते हो बारहवीं क्लास में तो आपको छोटी छोटी चीज़ें समझानी पड़ती हैं, इंटीग्रेशन कैसे होता है, डिफरेंशिएशन कैसे होता है, यानी कि जिसको बोलते हैं हम लोग सुपर इजी बिगिनर पार्ट, ठीक है। तो वो जो सुपर इजी बिगिनर पार्ट है, ठीक है, सुपर इजी बिगिनर पार्ट है, बिगिनर पार्ट है, ठीक है, वो मैं आपको नहीं कराऊंगा क्योंकि अब आप बारहवीं पढ़ चुके हो, तो सुपर इजी बिगिनर पार्ट करने की आपको जरूरत नहीं है, राइट है। इसके अलावा जो एक्सट्रीम डिफिकल्ट पोर्शन है, एक्सट्रीम डिफिकल्ट पोर्शन है, एक्सट्रीम डिफिकल्ट जो पोर्शन है, ठीक है, एक्सट्रीम डिफिकल्ट पोर्शन, चाहे वो एनसीईआरटी में हो चाहे पीवाईक्यूज की हो, अगर मैं एक्सट्रीम डिफिकल्ट पोर्शन की बात करें तो अभी रिसेंटली मैंने एक रिसेंटली मैंने एक सीरीज चलाई थी, ठीक है, सीरीज चलाई थी मैंने रिसेंटली, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखें तो ये मैंने class twelfth maths most important P Y Qs, अगर आप इसके अंदर देखेंगे तो सभी एक्सट्रीमली डिफिकल्ट क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे कवर कर दिए हैं, जो कि टोटल ऑप्शनल है, यानी कि हर बच्चे के लिए नहीं है। जिनकी तैयारी अच्छी है, राइट, और जिनके पास थोड़ा समय है वो एक्सट्रीम डिफिकल्ट क्वेश्चंस के साथ भी जाएंगे। लेकिन हम बात करते हैं वो पोर्शन जिससे प्रीवियस ईयर्स में, previous not only two three years, previous ten years, fifteen years, paper आपका इस पोर्शन से बनता है, राइट। और ये एंटायर पोर्शन मैं आपको साढ़े चार दिन में खत्म करा दूंगा, राइट। साढ़े चार दिन में ये सारा एंटायर पोर्शन मैं आपको खत्म करा दूंगा, यानी कि आपको importance of N C E R T, important नहीं, complete N C E R T, complete P Y Q, complete sample question paper सब कवर हो जाएगा। समय आपको मिलेगा तो ये ऑप्शनल है, इसके लिए प्लेलिस्ट मैंने आपको दिखा दी, उस प्लेलिस्ट में एक्सट्रीमली डिफिकल्ट पोर्शन है वो आपका कवर हो जाएगा, राइट है। तो यानी कि मैं साढ़े चार दिन में स्ट्रेटेजिकली पूरा का पूरा खत्म करा दूंगा। आइए जरा चलते हैं, क्या है प्लान। देखिए बहुत छोटी सी दो चार बातें बताऊंगा मैं आपको। एक तो every year students best choice program होता है ये, जो भी मैं कराता हूं, आप अपने सीनियर से पूछेंगे, उनके सीनियर से पूछेंगे, हर साल ये मैराथन्स बहुत स्पेशल है उनके लिए और उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है इन मैराथन्स की हेल्प से। कंप्लीटली फ्री ऑन यूट्यूब, तो कोई बच्चा बाद में कमेंट नहीं करेगा सर ये कहाँ होने वाली है मैराथन्स। सभी सेशंस में theory, N C E R T, P Y Q, sample paper सब कवर किया जाएगा।
लगभग हम लोग हर सेशन में दो चैप्टर्स कवर करेंगे, बट जो बड़े चैप्टर्स हैं उनको एक ही सेशन में एक ही चैप्टर लिया जाएगा। और डेली मैं आपको एक वन एग्जाम स्पेशल वीडियो दूंगा, जिससे कि कभी भी आपको ये फील नहीं हो कि यार आ, मेरे दिमाग में ये क्यूरियोसिटी थी वो सर ने कवर नहीं करी, है ना। सो, पढ़ाई के अलावा भी आपको जो एग्जाम स्पेसिफिक साइकोलॉजिकल वीडियो है, पेपर कैसा आ सकता है, कैसे अटेम्प्ट करना है, डिफिकल्ट क्वेश्चंस को कैसे डील करना है, टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, वो सब मैं आपको दूंगा, ठीक है ना। और आपको इन सेशंस में वॉच यानी कि इनको देखना है और साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करनी है सभी क्वेश्चंस की इस सेशन में। You will be able to score seventy plus marks out of eighty. ठीक है बच्चों, मैं आपको एक बात और भी बता देना चाहता हूं कि मैंने इन सेशंस को अननेसेसरीली बहुत लंबा लंबा नहीं रखा है, यानी कि हर दिन आपके पास सेल्फ स्टडी करने के लिए बहुत सारा समय मैंने दिया है। तो आइए जरा स्ट्रेटेजिकली देखते हैं। तो आज चार मार्च है। एक तो ये एग्जाम स्पेशल में तो सबसे पहले तो आपका ये शेड्यूल ही आ गया, ये जो शेड्यूल है वो उस टाइम पीरियड में आ रहा है आपके पास। आज शाम को छह बजे हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं chapter number three and four, ठीक है ना। तो पूरा का पूरा हम लोग इसके अंदर कवर करेंगे, N C E R T, P Y Q सब कुछ। और तीन साढ़े तीन चार घंटे के सेशंस हो सकते हैं ना। सो मेरी कोशिश रहेगी तीन घंटे में ख़त्म करने की, बट आपका योगदान जितना होगा उस हिसाब से सेशन थोड़ा लंबा या छोटा हो सकता है। सो, लेकिन सभी सेशंस की मेरी कोशिश रहेगी मिनिमम मतलब थ्री आवर्स में मैं ख़त्म करके चलूँ, है ना, सभी सेशंस को, ठीक है। और पाँच मार्च यानी कि कल सुबह दस बजे हम लोग चैप्टर वन एंड टू खत्म करेंगे, relations function and I T F, right. Then you will get an exam special video, ठीक है ना, दोपहर के अराउंड। फिर शाम को छह बजे हम लोग चैप्टर नंबर फाइव करेंगे, ठीक है, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी बिल्कुल डिटेल में अच्छे से। मैं कराने को एक सेशन में पांचवा और छठा चैप्टर दोनों भी करा सकता हूँ, राइट, लेकिन पांचवें चैप्टर को चाहिए तीन चार घंटे पढ़ने के लिए है सामान उसके अंदर। फिर छह मार्च को हम लोग सुबह मॉर्निंग में पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सिक्स सुबह दस बजे, और then दिन में exam special video. Then will have six P M शाम को हम लोग इंटीग्रेशन स्टार्ट करेंगे छह तारीख को। Then सात तारीख को मॉर्निंग में हम लोग एट्थ, नाइन्थ और ट्वेल्थ, ये छोटे छोटे तीन चैप्टर्स हैं और इनका लगभग काफ़ी सारा पोर्शन हम लोग इंटीग्रेशन में पढ़ लेते हैं, तो ये खत्म हो जाएगा। सात तारीख को रात को मैं करूंगा टेन और इलेवन चैप्टर, ठीक है, vector algebra and three D geometry. आपका यही सिलेबस मैं थोड़ा जल्दी भी खत्म कर सकता हूं, बट कोई फायदा नहीं है। हम लोग टाइम से करें पर अच्छे से करें। मैं कराने को डेढ़ दिन में, दो दिन में भी पूरा का पूरा सिलेबस खत्म करा सकता हूं, बट फिर आपके क्वेश्चंस उतने नहीं हो पाएंगे। और ध्यान रहे, मैथमेटिक्स के पेपर में जितने ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करके गए हो उतनी ज्यादा अच्छी आपकी तैयारी मानी जाएगी और उतना ज्यादा अच्छा आपका कॉन्फिडेंस होगा एग्जाम के लिए।
एट्थ ऑफ मार्च को मॉर्निंग में हम लोग प्रोबेबिलिटी करेंगे, ठीक है ना, एंड then पूरा दिन आपके पास है, ठीक है, आप अपना रिवीजन करो, सब कुछ करो, ठीक है ना। रात में आ, ये जो एट्थ मार्च है उसमें हम लोग इवनिंग में जो भी हमने किया होगा, राइट, उसमें से जो जिसे हम लोग कहते हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड, वो सौ क्वेश्चंस जो एग्जाम में जाने से पहले आपको देख के जाना जरूरी है, राइट। तो वो सौ क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पे प्री सॉल्व रहेंगे, पहले से सॉल्व रहेंगे, आपको सिर्फ लॉजिक पार्ट डिस्कस करूंगा मैं कि ये क्वेश्चन ऐसा है, इंपॉर्टेंट है, इसका लॉजिक ये है, सॉल्यूशन तो आपको हमने पहले ही करा रखा है, ठीक है। अच्छा, नौ मार्च को जब पेपर वाले दिन आपको है ना, यहाँ पे शेड्यूल में मेंशन नहीं है, ठीक है ना, शेड्यूल में मेंशन नहीं है, बट नौ मार्च को हम लोग मॉर्निंग में, ठीक है, मॉर्निंग में यानी कि कुछ छः या सात बजे के अराउंड हम लोग एक एक घंटे का सेशन करेंगे, वन आवर सेशन, जिसमें कि हम लोग थोड़ा सा रिलैक्स्ड होके और सभी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलों का रिवीजन करेंगे, है ना, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले का रिवीजन करेंगे, ठीक है, और छोटी सी एक प्रेयर करेंगे और आपको गुड लक कहेंगे एग्जाम के लिए। ये पूरा का पूरा प्रोग्राम रहेगा। सभी सेशन के जो नोट्स हैं वो आपको vidyawise ऐप, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उससे डाउनलोड अगर जिन्होंने नहीं कर रखा वो कर लेना, और प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड नोट्स जो हैं आपको इन सभी बोर्ड्स के जो सेशंस हैं उनके नोट्स, ठीक है ना, आपको मिल जाएंगे। और कोई भी क्लासेस का जो नोटिफिकेशन है यूट्यूब पे मे भी शायद उतना प्रिसाइजली और इंस्टेंटली नहीं पहुंच पा रहा होगा आपके पास नोटिफिकेशन, तो vidyawise ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सो, मिलते हैं आज शाम के सेशन में, यानी कि चैप्टर थ्री एंड फोर। और सुनो, एक वार्निंग दे रहा हूं मैं आपको, पहले दिन पहले घंटे से अलर्ट रहना, क्योंकि जहां आपने आधा दिन भी वेस्ट करने की कोशिश करी वहीं पे आपसे प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा, क्योंकि हम लोग बिल्कुल एज पे हैं। अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो हम एज पे हैं, आधा दिन भी वेस्ट करने का स्कोप नहीं है। बहुत अच्छा करेंगे बच्चों, जब आप सेशंस अटेंड करोगे तो आपको खुद एक कॉन्फिडेंस गेन होगा और वही कॉन्फिडेंस आपको जो है मोटिवेट करेगा। इन सभी सेशंस में एक सौ दस परसेंट अटेंडेंट आप रहेंगे, आपकी प्रेजेंस रहेगी और आप एक सौ दस परसेंट सीरियस लेके पूरा का पूरा जो सेशन है उसको जब कवर करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि किसी भी सेशन में पचास क्वेश्चन से कम नहीं करने वाले। मैं अगेन आपको बता रहा हूं कि मुझे आपको खुश नहीं करना है, मुझे आपका जो रिजल्ट है वो ऐसा लेके आना है कि वो खुशी हमेशा के लिए रहे, है ना। मैं करने को छोटे सेशंस दस पंद्रह बीस क्वेश्चन करेंगे, हंसी मजाक भी कर सकते, लेकिन काम वो नहीं है। ये करियर का सवाल है, तो करियर में कोई भी मजाक नहीं। सीधा अपन क्या करेंगे, शाम को छः बजे से अपनी इस जर्नी को स्टार्ट करेंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा, ये इंजेक्शन इतने प्यार से लगाऊंगा मैं आपको, ठीक है। लव you all बच्चों, see you at six P M today, ठीक है, बाय बाय।